Assalamualaikum. We were discussing about the treatment. Uh, we were discussing about the renal tumor. अब इसका treatment हमने डिस्कस करना है। तो treatment ये होता है कि uh, हमारी स्टेजेस पे डिपेंड करता है कि हमने treatment कौन सा करना है। अगर पेशेंट जो है वो आता है आपके पास टी वन टी टू या टी थ्री ए स्टेज तक मतलब ये कि आपका जो पेशेंट का ट्यूमर है वो जिरोटा फेशिया के अंदर ही है अभी बाहर नहीं निकला। टी थ्री ए स्टेज तक है और सिर्फ रीनल वेन तक गया हुआ है तो फिर हमारा treatment क्या होना चाहिए? अगर सिर्फ रीनल वेन में गया हुआ है तो हमें जो है वो क्या करनी पड़ेगी? नेफ्रेक्टमी करनी पड़ेगी। तो स्टैंडर्ड treatment क्या होता है इसका लोकलाइज्ड कैंसर का कि अभी वो रीनल वेन तक है इंफीरियर वेना कैवा तक नहीं गया हुआ मतलब बॉडी से कहीं और फैला नहीं हुआ, अब रीनल तक ही है तो obviously we will do nephrectomy. तो रेडिकल नेफ्रेक्टमी मतलब पूरी की पूरी किडनी जो है वो हम निकाल देंगे। तो इसमें क्या होगा, वो मैस का एक साइज़ करेंगे हम जो किडनी में पड़ा हुआ होगा, एड्रीनल ग्लैंड को निकालेंगे, जिरोटा फेशिया को निकालेंगे, इर्द गिर्द जो पैराएओर्टिक नोड्स होंगे उनको निकालेंगे, प्रॉक्सिमल यूरेटर को निकाल देंगे। ठीक हो गया। तो ये हमारा जो है वो होता है। ये होता है कि वो बता रहे हैं कि साथ में हमने जो रीनल आर्टरीज़ हैं उनको थोड़ा लाइगेट करना होता है ताकि किडनी में इंगॉर्जमेंट ना हो, उनको लाइगेट कर देना होता है। ठीक है, तो बस इतना ही बहुत है। अब इसमें ये, ये हमारा होता है कि लैप्रोस्कोपिकली हम परफॉर्म कर सकते हैं इसको, या किडनी को हम लैप्रोस्कोपिकली रिमूव करें तो लैप्रोस्कोपिकली हम निकाल सकते हैं, या फिर हम ओपन सर्जरी करके निकाल सकते हैं किडनी को। तो अगर तो स्टेज वन ट्यूमर्स हैं, सेवन सेंटीमीटर से छोटे हैं, तो फिर हम क्या करेंगे, हम लैप्रोस्कोपिकली जो है नेफ्रेक्टमी कर लेंगे। लेकिन अगर जो ट्यूमर है वो बायलेटरल है, मतलब फॉर एग्जांपल वी एच एल syndrome के केस में वैसे तो यूनिलेटरल होता है, लेकिन वी एच एल जो सिंड्रोम होता है उसमें बायलेटरल होते हैं, या ट्यूमर जो है वो एक सॉलिटरी किडनी के अंदर है, ठीक है, और स्मॉल ट्यूमर्स हैं, तो उस केस में हम क्या करते हैं, पार्शियल नेफ्रेक्टमी करते हैं। सोचने वाली बात है ना, बायलेटरल ट्यूमर्स होंगे तो ऑब्वियसली पूरी की पूरी दोनों किडनीज निकाल देंगे तो काम कौन करेगा बॉडी में, किडनी वाला कोई भी नहीं। तो उस केस में हमें रेडिकल पार्शियल करनी पड़ेगी। ठीक है, इसी तरह अगर सॉलिटरी किडनी में ट्यूमर है तो एक किडनी को के अंदर वो ट्यूमर ही निकालेंगे सिर्फ। ठीक है, अगर छोटे छोटे ट्यूमर्स हैं तो उस केस में भी तो वो जो छोटा ट्यूमर्स है, स्मॉल ट्यूमर्स हैं, उनके केस में भी हमें पार्शियल ही करनी पड़ेगी। तो इसकी डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, just for the concepts we are discussing this thing कि अगर ट्यूमर लोकलाइज्ड है और टी थ्री ए स्टेज तक है तो we will do what, we will do the Either the radical nephrectomy और पार्शियल नेफ्रेक्टमी। पार्शियल नेफ्रेक्टमी कब करेंगे वो हमने डिस्कस किया, और कब हम लैप्रोस्कोपिकली नेफ्रेक्टमी कर सकते हैं, और रेडिकल नेफ्रेक्टमी जो है हम ऐसे प्रेफर करते हैं, which is a standard treatment for that. ठीक है, फिर आता है थ्री बी और थ्री सी तक स्टेजिंग चले गई है, मतलब कि अब हमारा ट्यूमर जो है वो या तो इन ए, हमारे जो है चला गया है कहाँ पर, इंफीरियर वेना कैवा में, बिलो the diaphragm, या फिर अबव the diaphragm चला गया। तो उस केस में हमें क्या पढ़ना करना पड़ेगा, ऑब्वियसली जो इंफीरियर वेना कैवा होगा उसको भी हमें कुछ करना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं कि जो इंफीरियर वेना कैवा होता है उसको भी क्लैंप करते हैं, ठीक है, ताकि वो ट्यूमर जो है उसको हम रिमूव कर सकें जो वहाँ पे एक्सटेंड हुआ हुआ है। ठीक है, अगर राइट एट्रियम तक एक्सटेंड हो गया हुआ है तो कार्डियोथोरेसिक सर्जन्स जो है वो हमें फिर इन्वॉल्व करने पड़ेंगे, ताकि वो हम कार्डियोथोरेसिक सर्जरी में देखेंगे कि हम कार्डियोप्लेजिक्स देते हैं ताकि हार्ट हार्ट बीट थोड़ी देर के लिए स्लो हो जाए, स्टॉप हो जाए, और कार्डियक बाईपास करेंगे for exploration of great vessels and the heart. तो ऑब्वियसली देखें, अगर आपने हार्ट को देखना है, उसकी ग्रेट वेजल्स को देखना है, तो आप इसी तरह तो नहीं करेंगे ना सर्जरी के, मतलब कि आप जो है वो सर्जरी करना शुरू कर दें और हार्ट पंप कर रहा हो, नहीं, you will cardiac bypass surgery. ठीक है, मतलब कि जो है कार्डियक बाईपास करेंगे, कार्डियोप्लेजिक्स देंगे, थोड़ी देर के लिए आपने हार्ट को स्टॉप करना है to explore for the vessels. तो ऑब्वियसली कार्डियोथोरेसिक सर्जन्स की फिर आपको ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पे, you can not do it's on your own. तो सोचने वाली बातें हैं, कंसेप्चुअल हैं, बस ये याद रखना है कि जब थ्री हमारा ऐसा ट्यूमर जो इंफीरियर वेना कावा में चला गया, थ्री बी और थ्री सी स्टेजिंग है, तो इसमें हमें आईवीसी को क्लैम्प करना पड़ेगा, और अगर वो राइट एट्रियम तक चला गया है तो फिर हमें जो है वो कार्डियोथोरेसिक सर्जरी कुछ करनी पड़ेगी। अगर हमारी टी फोर डिजीज़ है, मतलब वो जिरोटा फेशिया को क्रॉस कर गया, तो उस केस में आपको क्या लगता है क्या करना चाहिए? अगर हम किडनी के ऊपर से ट्यूमर निकाल देंगे, फ़ायदा है? एज सच नहीं है, क्योंकि मेटास्टेसिस हो चुकी है, जिरोटा फेशिया को क्रॉस कर गया। तो अब इस केस में हम कीमो रेडियो करेंगे। जब भी ट्यूमर फैल जाता है उस केस में किसी भी कैंसर में जनरल है कि कीमो रेडियो से काम चलाते हैं। So it has a poor prognosis. So radical nephrectomy is used to relieve the symptoms like pain and hematuria, but obviously इस केस में हम जो है वो रेडियोथेरेपी करेंगे और इम्यूनोथेरेपी करेंगे like interleukin two and interferon alpha. ठीक है, So this was all about this tumor. अब हम इसके UQs डिस्कस कर लेते हैं, तो इसके आंसर्स देखेंगे फिर। सो, इसमें ये वाला UQ हमने डिस्कस कर लिया, हम इसके सिनेरियोज में नहीं जाएंगे अब दोबारा से, हम इनके पास्ट पार्ट्स डिस्कस करेंगे। What paraneoplastic syndromes are associated with this? तो रीनल ट्यूमर्स के साथ कुछ पैरानियोप्लास्टिक सिंड्रोम्स हो सकते हैं, like it can be associated with the hepatocellular carcinoma और द गैस्ट्रिक कार्सिनोमा और द सेरिबेलर हेमेंजियोमा कैंसर्स के साथ एसोसिएटेड होता है। What other investigations will you advise in this case? So investigations में we have the RFTs in which we will check for urea and creatinine, X-ray KUB, ultrasound abdomen KUB pelvis, Doppler, complete urine analysis, IV urography, renal biopsy, MRI, urine culture. So these are the investigations. What operation will you advise in this case? So in this case, as the um, उन्होंने बस ये आपको यही बताया है कि uh, एक मास आपको नज़र आया है। So in this case, uh, operation advised can be radical nephrectomy, can be partial nephrectomy. Partial nephrectomy कब करेंगे आपने वो उसकी इंडिकेशंस लिख देनी है तो बेटर है कि बायलेटरल होना चाहिए VHL में, या फिर सॉलिटरी किडनी को इन्वॉल्व किया हुआ है, या स्मॉल ट्यूमर है तो उस केस में हम पार्शियल करेंगे, और अगर uh, वैसे हम रेडिकल करते हैं अगर जो है इस तरह से ना। नेक्स्ट इस ये वाला क्वेश्चन इसमें जो है डायग्नोसिस बताना है, how will you investigate the patient, और three common malignant tumors of the kidney. So these are the Wilms tumor, these are the adenocarcinoma and the transitional cell carcinoma, squamous cell carcinoma, ये सारी है ना। उसके बाद we have the seventy years old, ये वाला पहले कर लें, सिक्सटी ईयर्स ओल्ड वाला, इसमें डायग्नोसिस है और आपने Treatment लिखना है। So treatment is already been discussed, आपने बता देना ये स्टेज होगी तो ये करेंगे, ये होगा तो ये करेंगे, ठीक है। ये वन ईयर ओल्ड बॉय वाला विल्म्स ट्यूमर है और इसके नीचे इन्वेस्टिगेशन सेम है, C B C, L F Ts, R F Ts, ultrasound, initial test, C T scan, most accurate test, X-ray of the lung chest, M R I, C T scan, ये सब कुछ होता है ना। और बाकी आपने इन्वेस्टिगेशन जनरल लिख देनी है जो नेफ्रोलॉजी मेडिसिन में मैंने आपको बताई थी इनिशियल में, फर्स्ट टॉपिक में, ठीक है। ओके, उसके बाद आ जाते हैं ये वाला भी जो है सेवेंटी ईयर्स ओल्ड मेल वाला भी, इसमें भी डायग्नोसिस होगा और रेडियोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशंस आपने लिख देनी है, ठीक है। So this is all about the UQs of that this and the renal tumor topic.